Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज के हम वीडियो में जानेंगे DElEd से रिलेटेड आपके परीक्षा परिणाम को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट बातें। साथ ही फ्रेंड्स, बहुत सारे प्रशिक्षुओं का यहाँ बैक लगा है, तो इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चर्चाएं होंगी जो आप सभी के लिए बहुत ही हेल्प करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अब प्रोसेस क्या रहने वाला है, बहुत सारे प्रशिक्षु ये सोच रहे हैं कि क्या जो रिवाइज आंसर की है, यानी कि फिर से आपका रिजल्ट जारी होगा या फिर रिजल्ट में कुछ घोटाला हुआ है परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा, क्या होगी प्रक्रियाएं, तो सब कुछ आप सभी को इस वीडियो में बहुत ही सेपरेट तरीके से देखने को मिल जाएगा। अब इस बीच आपको वीडियोज नहीं दी गई इस चैनल पर फ्रेंड्स, तबीयत ख़राब थी इस वजह से। हालांकि फ्रेंड्स I hope कि आगे कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी और हम कोशिश करेंगे कि जल्दी आप सभी की क्लासेस प्रोवाइड की जाए। और जिन भी प्रशिक्षुओं का बैक लगा है वो चाहे किसी भी बैच के प्रशिक्षु हों, ठीक है, DElEd 2019 बैच के प्रशिक्षु हों या फिर DElEd 2021 बैच के प्रशिक्षु हों, आप सभी के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, आप सभी का सबसे पहला सवाल, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि 11 तारीख को आपका जो परीक्षा परिणाम है वो घोषित कर दिया गया है, है ना। और हाल ही में परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा एक नोटिस जारी की गई है समस्त उप शिक्षा निदेशक और प्राचार्य को कि क्या करिए कि आप जिन भी प्रशिक्षुओं का बैक लगा है स्क्रूटनी फॉर्म फिलअप के लिए एक डेट दे दिया गया है, आप अपने कॉलेज बुलाइए और उनका स्क्रूटनी फॉर्म भर दीजिए। अब देखिए यहाँ फीस निर्धारित एक विषय में सौ रुपये आपको देने होंगे, लेकिन यहाँ कॉलेज वाले क्या करते हैं, किसी से पाँच सौ लेते हैं तो किसी से एक हज़ार रुपये लेते हैं ओनली स्क्रूटनी फॉर्म को लेकर। अब आप यहाँ समझ सकते हैं, देखिए अब देखिए यहाँ आप सोच रहे होंगे कि स्क्रूटनी फॉर्म क्या होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपका एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगा है या फिर एक या फिर दो नंबर से बैक लगा है, तो आप क्या करेंगे, आपको कॉन्फिडेंस होगा कि नहीं हमने तो इतना नंबर करा था, हमारा नंबर सही से काउंट नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स इसलिए स्क्रूटनी फॉर्म दिया जाता है कि दोबारा से आपका जो कॉपी है चेक नहीं होगा, ओनली नंबर काउंट किया जाता है। ठीक है, जिसके लिए आपको ओनली ज़्यादा से ज़्यादा, मान लीजिए अगर आपका तीन में बैक लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप दो ही सब्जेक्ट का स्क्रूटनी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। ठीक है, कोई डाउट होगा तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा। अब देखिए बहुत सारे ऐसे कॉलेज वाले होते हैं जहां कहा जाता है स्क्रूटनी फॉर्म फिलअप करने के बाद आप पाँच हज़ार या फिर सात हज़ार या फिर दस हज़ार रुपये दे दीजिए, हम आपका नंबर बढ़वा देंगे। फ्रेंड्स अगर आपके कॉलेज वाले कुछ ऐसे कहें तो बिल्कुल भी आप ध्यान मत दीजिएगा। आप कहेंगे कि चलिए हमारा बैक लग गया है पेपर, तो बैक पेपर को आप बैक पेपर की तरह लेंगे और फ्रेंड्स नेक्स्ट सब्जेक्ट की तैयारी करते करते आप उस बैक पेपर की भी तैयारी कर लीजिएगा। ये नहीं कि आप पैसा दे दोगे एक या फिर दो नंबर बढ़ाने के लिए, क्योंकि देखा जाए प्रीवियस ईयर तो फ्रेंड्स ऐसा कॉलेज वालों ने किया है, पैसा ले लिया गया लेकिन नंबर नहीं बढ़ाया और अभी तक प्रशिक्षुओं का यहाँ पैसा नहीं दिया गया है।
जो भी बात होती है बिल्कुल ऑथेंटिक आप सभी को इस चैनल पे दी जाती है, ठीक है। तो ये सारी बातें हो गई। और आपने देखा होगा बहुत बड़ी संख्या में कहीं ना कहीं प्रशिक्षुओं का बैक लगा है, वो चाहे DElEd 2019 बैच थर्ड सेमेस्टर के प्रशिक्षु हों या फिर DElEd 2021 बैच फ़र्स्ट सेमेस्टर के प्रशिक्षु हों। भारी संख्या में आप कह सकते हैं कि बैक लगा है आप सभी का। हम बस एक बात कहेंगे कि कभी भी बैक पेपर को बैक पेपर की तरह लीजिए। अब देखिए बहुत सारे प्रशिक्षुओं का यहाँ कमेंट्स आ रहा था कि जो आपका बैक पेपर है, है ना, मान लीजिए आपका अगर आप थर्ड सेमेस्टर का इस बार एग्जाम दिए हैं, इसमें आपका एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लग गया है, तो क्या आप फोर्थ सेमेस्टर का पेपर दे पाएंगे? तो बिल्कुल हाँ, आप दे पाएंगे। लेकिन वही थर्ड सेमेस्टर आपका तीन से तीन या फिर तीन से ज़्यादा बैक लगा है तो आप फोर्थ सेमेस्टर का पेपर नहीं दे पाएंगे, ठीक है। अब ये बात हो जाती है। अब बात हो जाती है, मान लीजिए आपका सेकेंड सेमेस्टर में तीन बैक लग चुका है और खासकर DElEd 2019 बैच की बात की जाए तो क्या होगा? तो होना कुछ नहीं है फ्रेंड्स, मैंने आपको बार बार कहा है, आपको सब कुछ प्रोसेस बना बताया जाएगा। सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन लिखना होगा, या आप एस सी आर टी या फिर आप अपने कॉलेज से संपर्क करिएगा या फिर डायरेक्ट, क्योंकि प्रीवियस बार ऐसा हुआ था, ठीक है। तो आपको यहाँ निराश नहीं होना है। अगर आपका ट्रिपल बैक लग चुका है तो फ्रेंड्स एक एप्लीकेशन दे देंगे, आपको एक और चांस दिया जाएगा। अदरवाइज अगर आप ऐसा कुछ नहीं करते हैं तो जो आपने DElEd कोर्स किया है वो रद्द हो जाएगा, मान्यता नहीं होगी उसकी, है ना। तो ये सारी बातें हो जाती हैं। तो बिल्कुल भी आप सभी को यहाँ घबराना बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि अगर देखिए फ्रेंड्स यहाँ बात की जाए स्क्रूटनी फॉर्म का डेट भी मेंशन कर दिया गया है, 20 अगस्त से जो है आपका ये फॉर्म फिलअप किया जाएगा, कॉलेज की तरफ से फिलअप किया जाएगा और 19 सितंबर लास्ट डेट जो है रखा गया है। अब फ्रेंड्स बहुत सारे प्रशिक्षु ये कहेंगे स्क्रूटनी फॉर्म का मतलब नहीं है, बिल्कुल कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इसमें कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। ओनली एक मंथ का टाइम आप सभी का एक से दो मंथ स्क्रूटनी फॉर्म और इसके रिजल्ट में चला जाता है, जिसका कोई मतलब नहीं है। ओनली आप सभी का टाइम वेस्ट होता है। हालांकि ये बात रखी गई थी स्क्रूटनी फॉर्म को लेकर कि आप इसे हटा दीजिए, क्योंकि इसमें ओनली हमारा पैसा जाता है, बाकी इसमें कुछ नहीं होता। उसी दो महीने में हम उस पेपर की तैयारी कर लेते और अपना एग्जाम दे देते, ठीक है। तो ये सारी बातें हो जाती हैं और यहाँ देख सकते हैं साफ साफ फीस मेंशन किया गया है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जिन भी प्रशिक्षुओं का यहाँ बैक लगा है, बिल्कुल आप सभी को घबराना नहीं है। पहली बात, सब कुछ आप सभी को इस चैनल पे मिलेगा, सारी जानकारी मिलेंगी, सारे सिलेबस मिलेंगे, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, बैक पेपर कैसे आता है, सब कुछ। बस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर शेयर करिएगा। हो सकता है आवाज़ में थोड़ी दिक्कत हो तो थोड़ा आप सभी एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, बात यहाँ ये आप देख रहे होंगे बहुत सारे वीडियोज या फिर खबरें सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा कि कहा जा रहा है कि सचिव जी से बात हुई है कि जो बैक पेपर है आप सभी का दो मंथ बाद करा दिया जाएगा। हालांकि कहीं ना कहीं ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि फ्रेंड्स इनका जो भी एक मतलब तैयारी होता है, एक शेड्यूल होता है, इनके कहने के बावजूद भी उसके अकॉर्डिंग नहीं होता है। आप रिजल्ट को ही ले लीजिए, ठीक है। उसी प्रकार जिस तरह से ये कहा जा रहा है, ये पूरा फैलाया जा रहा है कि दो मंथ बाद बैक पेपर करा लिया जाएगा, तो फ्रेंड्स अभी तो एक मंथ स्क्रूटनी फॉर्म फिलअप करने में ही लग जाएगा, उसके बाद से उसका रिजल्ट निकालने में इनका एक मंथ चला जाएगा। तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स इसमें कोई भी क्लियरिटी नहीं देखने को मिल रहा है। लेकिन हाँ, आप क्या करिए अभी, अगर आपका एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगा है, वो चाहे आप किसी भी सेमेस्टर में हो, तो फ्रेंड्स आप बिल्कुल नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए एलिजिबल हैं, यानी कि 4th सेमेस्टर के लिए एलिजिबल है, सेकेंड सेमेस्टर के लिए एलिजिबल है, DElEd 2019 बैच, DElEd 2021 बैच, ठीक है। तो इसको लेकर आप सभी बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा। नीचे कमेंट्स बॉक्स में आप अपनी बात रख सकते हैं, आपके सवाल क्या है, हम कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा बिल्कुल आप सभी को आधिकारिक जानकारी दी जाए ताकि आप सभी को परेशानी ना हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सारी नोटिफिकेशन जारी की गई है जो कि अभी आप सभी के स्क्रीन पर है और सब कुछ यहाँ मेंशन किया गया है, ठीक है। बाकी आगे कोई भी अपडेट आता है पीएनपी की तरफ से, सचिव जी की तरफ से, तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching, take care.